नमस्कार, सुलगता सवाल में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ वक्ता। आज सवालों से बिहार के घोटालेबाज उप मुख्यमंत्री यानी Tejashwi Yadav को सुलगाएंगे, क्योंकि अब Tejashwi Yadav की जेल जाने की बारी आ गई है। CBI उनके खिलाफ एक्शन के लिए कोर्ट की चौखट पर पहुंच गई है और IRCTC घोटाले में तेजस्वी की जमानत रद्द करने की मांग करती है। यह फैसला Tejashwi Yadav के CBI अफसरों को धमकी देने के बाद लिया गया है, क्योंकि सत्ता में वापसी के बाद Tejashwi Yadav लगातार दबंगई दिखा रहे हैं, विपक्षी नेताओं को हड़का रहे हैं और ये बौखलाहट तेजस्वी इसलिए दिखा रहे हैं क्योंकि उनके नेताओं पर CBI ईडी शिकंजा कस रही है। लेकिन अब तेजस्वी का अफसरों को धमकी देना महंगा पड़ गया है, जिससे सवाल सुलग रहे हैं।
क्या Tejashwi Yadav होंगे गिरफ्तार? IRCTC घोटाले में क्या है तेजस्वी पर आरोप? क्या आरजेडी की उल्टी गिनती हुई शुरू? क्या नीतीश पर भारी पड़ेगा तेजस्वी का घोटाला?
इन सभी सवालों ने Tejashwi Yadav की नींद उड़ा दी है, क्योंकि IRCTC ऐसा घोटाला है जिसमें अगर उनकी जमानत खारिज होती है तो तेजस्वी का जेल से बाहर निकलना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन हो जाएगा। वहीं CBI तेजी दिखाते हुए Tejashwi Yadav को IRCTC घोटाला में दी गई जमानत को रद्द करने के लिए दिल्ली की special court पहुंच गई है। सूत्रों की माने तो CBI ने तेजस्वी की ओर से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में CBI अधिकारियों को धमकी देने के मामले को लेकर ये याचिका लगाई है। CBI ने कहा है कि Tejashwi Yadav की जमानत रद्द की जाए क्योंकि उन्होंने जमानत की शर्तों का उल्लंघन किया है। CBI के आवेदन पर special court की जज गीतांजलि गोयल ने Tejashwi Yadav को नोटिस जारी करके मामले में जवाब मांगा है। तेजस्वी को जवाब देने के लिए 28 सितंबर तक का समय दिया गया है। अगर तेजस्वी इस नोटिस का सही जवाब नहीं दे पाते हैं और उनके जवाब से कोर्ट संतुष्ट नहीं होता है तो फिर आगे की कार्रवाई की जाएगी, यानी कि तेजस्वी फिर जेल में डाला जाएगा। Tejashwi Yadav साल 2018 से ही जमानत पर हैं। अगर कोर्ट CBI की याचिका पर इस मामले में Tejashwi Yadav की जमानत खारिज करता है तो बिहार में उप मुख्यमंत्री की उनकी कुर्सी संकट में पड़ सकती है। पहले भी CBI इस केस में तेजी लाने की बात कह चुकी है, चार्जशीट दाखिल कर चुकी है। CBI का साफ-साफ कहना है कि अब Tejashwi Yadav सरकार में हैं, पावरफुल पद है, वो IRCTC घोटाले की जांच को प्रभावित कर सकते हैं, गवाहों को धमका सकते हैं, इसीलिए इस केस में बहस शुरू कर इसे अंतिम मोहरे तक पहुंचाया जाए, यानी वो आरोपी साबित होते हैं तो सजा का ऐलान किया जाए। तो ऐसे में अब CBI की उनकी जमानत रद्द करने की याचिका और कोर्ट का नोटिस तेजस्वी की दिक्कत बढ़ा सकता है और nitish kumar भी मुश्किलों में फंस सकते हैं। पहले ही भ्रष्टाचार के आरोप में सरकार की जमकर किरकिरी हो रही है। एक के बाद एक आरजेडी नेताओं पर गाज गिर रही है।
अब बचे तेजस्वी भी रडार पर आ गए। तो वहीं CBI के इस एक्शन ने तेजस्वी यादव की बोलती बंद कर दी है। आखिर CBI ने तेजस्वी के किस बयान पर एक्शन लिया है, तो चलिए वो भी सुनवाते हैं। दरअसल 25 अगस्त को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में तेजस्वी यादव ने कहा था, क्या CBI अधिकारियों की मां और बच्चे नहीं होते? क्या उनका परिवार नहीं है? क्या वो हमेशा CBI अधिकारी रहेंगे? क्या वो रिटायर नहीं होंगे? सिर्फ यही पार्टी सत्ता में बनी रहेगी? आप क्या संदेश देना चाहते हैं? आपको संवैधानिक संगठन के कर्तव्य का ईमानदारी से निर्वहन करना चाहिए। अब हम वो तेजस्वी यादव नहीं हैं जिसको मूछ भी नहीं था। तब CBI ने केस किया था, इतने दिन हो गए, क्या हुआ उसमें? अब तो हमारे पास सात साल का अनुभव है, इसमें दो बार नेता विरोधी दल रह लिए, दो बार डिप्टी सीएम बन गए। यही धमकी भरा बयान अब तेजस्वी यादव के गले की फांस बन गया है। बड़बोले बेटे ने लालू की मुश्किलें बढ़ा दी, क्योंकि इस केस में रडार पर लालू का पूरा परिवार है। अब ये IRCTC घोटाला आखिर क्या है, कैसे तेजस्वी यादव इस केस में फंसे हैं, चलिए ये भी बताते हैं। दरअसल साल 2004 में जब लालू प्रसाद यादव यूपीए वन के दौरान रेल मंत्री हुआ करते थे, तब एक निजी कंपनी को अवैध तरीके से भुवनेश्वर और रांची में दो होटलों को चलाने का ठेका दिया, यानी इसकी देखरेख का काम सुजाता होटल्स नाम की कंपनी को दे दिया गया था। विनय और विजय कोचर इस कंपनी के मालिक थे। इस आवंटन की आड़ में लालू यादव को पटना में करोड़ों की जमीन एक शेल कंपनी डिलाइट मार्केटिंग के जरिए ट्रांसफर की गई थी। इस कंपनी की मालकिन आरजेडी नेता और पूर्व मंत्री प्रेमचंद गुप्ता की पत्नी सरला गुप्ता थी। साल 2010 से 2014 के बीच इसका मालिकाना हक सरला गुप्ता से राबड़ी देवी और तेजस्वी यादव के पास आ गया। इस कंपनी को अब लारा प्राइवेट कंपनी के नाम से जाना जाता है। CBI ने साल 2018 में IRCTC टेंडर घोटाला मामले में पूर्व केंद्रीय मंत्री लालू प्रसाद यादव, पूर्व सीएम राबड़ी देवी, बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव समेत 14 लोगों पर चार्जशीट दाखिल की थी। CBI जांच के शुरू होने के बाद मनी लॉन्ड्रिंग का मामला सामने आया। इसके बाद इस केस में ईडी की भी एंट्री हो गई। CBI की एफआईआर के आधार पर ईडी ने भी केस दर्ज कर जांच शुरू की। मनी लॉन्ड्रिंग केस में ईडी अपनी चार्जशीट दाखिल कर चुकी है। जांच एजेंसी ने आरोप पत्र में लालू यादव, राबड़ी देवी, तेजस्वी यादव, प्रेमचंद गुप्ता, उनकी पत्नी सरला गुप्ता और अन्य लोगों को आरोपी बनाया था। आपको बता दें कि इस केस में डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव और उनकी मां पूर्व सीएम राबड़ी देवी एक एक लाख रुपए के निजी मुचलके पर अभी जमानत पर हैं। कोर्ट ने जमानत कुछ शर्तों के साथ दी है, लेकिन तेजस्वी यादव इन्हीं शर्तों का उल्लंघन कर रहे हैं और यह उल्लंघन ही उनके लिए नई मुसीबत बन गया है। वहीं तेजस्वी यादव से पहले CBI लालू यादव के ओएसडी रहे भोला यादव और हृदयानंद चौधरी को एक रेलवे कर्मचारी के साथ जमीन के बदले नौकरी घोटाले मामले में गिरफ्तार कर चुकी है। आपको बता दें कि हृदयानंद चौधरी की रेलवे में एफजी के तौर पर नियुक्ति हुई थी। इस दौरान भोला यादव और हृदयानंद से सख्ती से पूछताछ की गई। पूछताछ में कई अहम खुलासे भी इस घोटाले को लेकर हुए हैं। जांच के दौरान ये पाया गया कि साल 2005 से 2009 में पूर्व रेल मंत्री के तत्कालीन ओएसडी एफजी की नियुक्ति में होने वाली कथित धांधली के षड्यंत्र में शामिल थे। उन पर यह आरोप है कि पूर्व रेल मंत्री के परिवार के सदस्यों को एवजियों के परिवार के सदस्यों से जमीन दिलवाने का काम भोला यादव कर रहे थे। CBI के मुताबिक इस घोटाले में भोला यादव की भूमिका एक मास्टरमाइंड के तौर पर सामने आई है। इसी मास्टरमाइंड ने घोटाले के राज खोले हैं, जिससे तेजस्वी यादव मुसीबत में फंसने वाले हैं। सुलगता सवाल में आज के लिए इतना ही। नए मुद्दे के साथ फिर पेश होंगे, तब तक के लिए देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूँ। मैं लोगों के बीच रहता हूँ, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूँ। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूँ। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूँ। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV, उत्तर प्रदेश।